अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Muhammad Akram खोसो। आज हम जानेंगे Cold War के बारे में। What is Cold War? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आईआर के हवाले से, करंट अफेयर्स, पॉलिटिकल साइंस और आई लॉ के हवाले से। Cold War जो कि 1945 से स्टार्ट हुआ 1991 तक between the USA and former Soviet Union. Actually Soviet Union जो है it was formed in 1922 and dissolved in 1991 and there were 15 countries. तो Soviet Union और यूएसए के दरमियान में Cold War था। अब ये Cold War क्या है? हम जब War के बारे में सुनते हैं ऐसा लगता है कि weapons, guns, missiles, armed forces, लेकिन यहाँ कुछ सिनारियो मुख्तलिफ था। Cold War is actually not the war of weapons, it is the war of economy, war of diplomacy. यानी कि यूएसए और Soviet Union जो थे वो डायरेक्टली नहीं लड़े थे वेपन के ज़रिए। उन्होंने काफ़ी ट्राई किया कि how to damage each other's relations, diplomacy and their economy. और इन दोनों ने सपोर्ट किया था कुछ और स्मॉल वीकर कंट्रीज़ को ताकि वो लड़ें हमारे मफाद के लिए। और ये जो दौर है 45 से लेकर 91 तक, यानी कि after the second world war till 91, that era is known as bipolar world, क्योंकि सिर्फ ये दोनों पावरफुल थे। अब मैंने यहाँ पर काफ़ी चीज़ें मेंशन किए हैं जो कुछ इवेंट्स थे, डेवलपमेंट्स थे, इन सब को हम कहते हैं Cold War. ये जो इवेंट्स हैं इन सब को हम कहते हैं Cold War. तो let's start the Cold War. Truman Doctrine. Harry Truman जो था, he was the USA president during the second world war. तो हैरी ट्रूमन ने एक अनाउंसमेंट किया, उसको हम कहते हैं Truman Doctrine 1947 में। और आपने अनाउंस किया कि those countries which face any threat from the Soviet Union will be supported by the USA. जिस कंट्री के पास कोई खौफ है, कोई ख़तरा है Soviet Union से, तो उसको हम सपोर्ट करेंगे हर लिहाज से, economy के लिहाज से भी, डिफेंस के लिहाज से भी। और ख़ास तौर पे ग्रीस यानी कि यूनान और टर्की, इन दोनों को काफ़ी सपोर्ट किया गया था। तो Truman Doctrine was actually a USA plan to counter the expansion of the Soviet Union. जो स्प्रेड था, एक्सपांशन था Soviet Union का, उसको किस तरह फेस करना है, रोकना है, तो ये जो प्लान था उसको कहा अमेरिका ने Truman Doctrine. उसके बाद है Marshall plan. Marshall plan इसको कहते हैं यूरोपियन इकोनॉमिक रिकवरी भी। Marshall plan है क्या, इसमें क्या था? USA secretary of state George Marshall, George Marshall ने 1948 में जो है एक एक इकोनॉमिक पैकेज अनाउंस किया वेस्टर्न यूरोप के लिए।
जैसे यूके है, फ्रांस है, जिनको वर्ल्ड वार टू में काफ़ी नुकसान पहुंचा, तो अमेरिका ने चाहा कि इनको दोबारा सपोर्ट करना है ताकि ताकि दोबारा ये डेवलप हो जाएं। तो अमेरिका ने काफ़ी सपोर्ट किया था वेस्टर्न यूरोप को economically after the Second World War, and that plan was known as Marshall Plan. ये बहुत ही अच्छी बात है, मैंने काफ़ी नोट किया है, जो यूएसए, जो अमेरिका है, वो अपने फ्रेंड्स को, उनके जो एलीज हैं उनको वो काफ़ी सपोर्ट करता है हर लिहाज से, डिफेंस के लिहाज से और इकोनॉमी के लिहाज से भी। तो Marshall Plan was an economic plan जो कि यूएसए ने स्टार्ट किया था to support the Western European countries after the Second World War. उसके बाद क्या है, बर्लिन ब्लॉकेड। अब ये बर्लिन ब्लॉकेड क्या है? Berlin the capital city of Germany. जब वर्ल्ड वार टू के बाद क्या किया गया कि जो जर्मनी है इसको दो पार्ट्स में तकसीम किया गया, जर्मनी ईस्ट और वेस्ट जर्मनी। जो ईस्ट जर्मनी था it came under the Soviet Union, और जो वेस्ट जर्मनी था वो मिला यूएसए को, यूके और फ्रांस को। ठीक है, अब हुआ क्या, ये तो दो हमने पार्ट्स किए जर्मनी के। उसके बाद जो बर्लिन शहर है, अब जो बर्लिन सिटी है ये मुकम्मल तरह से आ गया ईस्ट जर्मनी में, जो कि सोवियत के पास था। अब इस शहर को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था बर्लिन वाल वहां बनाकर। तो हुआ क्या, जून 1948 से लेकर मई 1949 तक जो ईस्ट जर्मनी था, अब अगर वेस्ट वालों को, यानी कि जो जो लोग थे वहाँ पर वेस्ट जर्मनी में, अगर वो आए बर्लिन के अंदर, they have to cross East Germany. अब रशिया ने जो किया, जो उनका मोटरवे, जो रास्ते, रेलवे ट्रैक्स थे, वो सब बंद कर दिए ताकि आप अंदर ना आ सकें। अब जो लोग यहाँ पे रहते हैं फ्रांस के, जो वेस्ट जर्मनी के, यूके और अमेरिका से, ये जाएंगे कैसे वहाँ? तो उसके लिए अमेरिका ने कहा कि कोई इशू नहीं है। तो आपने काफ़ी प्लान्स, फ्लाइट स्टार्ट किए ताकि वेस्ट जर्मनी से हम बर्लिन में कैसे आएँ थ्रू एयर स्पेस। उनका खुराक, चीज़ें, खाना पीना, आना जाना बिल्कुल वो काफ़ी लो प्राइस में स्टार्ट किया था अमेरिका ने। एक बहुत ही जो है अच्छा स्टेप लिया था अमेरिका ने, ख़ास तौर पे to support the people of Berlin there, और जो कि लोग वहाँ पे थे वेस्ट जर्मनी से। तो जब देखा Soviet Union ने कि जो हमारा बर्लिन ब्लॉकेड है काफ़ी फेल हो चुका है, तो मई 1949 में इन लोगों ने फिर वो ख़त्म कर दिया। उसके बाद है नेटो। नेटो का अनाउंसमेंट जो किया था ना, वो यहाँ हुआ था Truman Doctrine के अंदर, नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। जो अटलांटिक ओशन है उसको हमने दो नाम रखे हैं, साउथ और नॉर्थ। जो नॉर्थ अटलांटिक ओशन है उसके ईस्ट में है यूरोप और वेस्ट में है द नॉर्थ अमेरिका। तो उनके जो कंट्रीज़ हैं, उन्होंने बनाया ये मिलिट्री अलायंस। पहले शुरू में 12 कंट्रीज थे 49 में, और आजकल वहाँ 30 यानी कि 30 कंट्रीज हैं। तो NATO was also made against the expansion of the Soviet Union. उसके बाद क्या हुआ, Korean war 1950 to 53, South Korea North Korea, और यहाँ पर काफ़ी जो है इन्वॉल्व थे अमेरिका और Soviet Union भी। याद कीजिएगा, हमने कहा कि जो Cold War में ये दोनों आपस में डायरेक्टली नहीं लड़े हैं, लेकिन अमेरिका ने और Soviet Union ने, इन दोनों ने लाजमी सपोर्ट किया कुछ स्मॉल कुछ वीकर कंट्रीज़ को, और ये जो जंग है इसको हम कहते हैं प्रोक्सी वार्स। तो बहरहाल ये जो Korean war है, North Korea was supported by China and the USSR। इसका फुल फॉर्म है the Union of Soviet Socialist Republics, इसको हम कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में ऐसे ही Soviet Union, जहां पर पंद्रह कंट्रीज थे। और जो साउथ कोरिया है इसको सपोर्ट किया था जापान और यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज ने। तो को जो है जो Korean war है, it's also the part of the Cold War era. उसके बाद है सीटो एंड सेंटो। सीटो एंड सेंटो ये मिलिट्री अलायंस थे, डिफेंस अलायंस थे, जो कि बनाए गए थे against the Soviet Union by the USA. America ने बनाए थे South East Asia Treaty Organisation, और ये है सेंटो, सेंट्रल ट्रीटी, और इसको कहते थे पहले मीटो और बगदाद पैक्ट भी। बहरहाल सीटो एंड सेंटो और पाकिस्तान इन दोनों का हिस्सा था। Unfortunately Pakistan was the member of these two military alliances, और बहुत नुकसान हुआ पाकिस्तान को। पाकिस्तान ने खुद को शामिल किया, यानी कि we joined the western pact, जो वेस्टर्न ब्लॉक है led by the USA, Pakistan became its member, और हमारे ताल्लुकात आज तक ख़राब हैं इसलिए विथ रशिया। और ये बड़ी गलती थी पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी की। क्या वजह था, क्या रीज़न था कि हमने ज्वाइन किए थे सीटो एंड सेंटो, और अमेरिका ने आज तक हमें जो है भिखारी समझा, ग़ुलाम समझा, हालांकि हमने इतने कुर्बानियाँ दी हैं अमेरिका के लिए। तो SEATO and CENTO they were made by the USA to fight against the Soviet Union or to stop the expansion of the Soviet Union. उसके बाद क्या है, यहां पर है वार्सा पैक्ट। अब ये नेटो बनाया गया था वेस्टर्न ब्लॉक ने, अमेरिका ने, अगेंस्ट the Soviet Union. जो वार्सा पैक्ट है, it was made by the Eastern Bloc, I mean by the Soviet Union, to counter the influence of the USA or of नेटो। तो वार्सा जो है कैपिटल सिटी है पोलैंड का, जहां बनाया गया था इसको वार्सा पैक्ट को, और ये एक मिलिट्री अलायंस था 1955 में, और ये डिसॉल्व हो गया 1991 में, जब Soviet Union खुद डिसॉल्व हो गया था वहाँ पर। उसके बाद है क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, ये बड़ा वाकया हुआ था, इसको हम कहते हैं अक्टूबर क्राइसिस भी। 1962 अक्टूबर का महीना है। क्यूबा, जो क्यूबा है वो काफ़ी क्लोज रहा है सोवियत के साथ, रशिया के साथ। तो 62 में जो है Soviet Union ने जाकर मिसाइल जो है वो लॉन्च किए थे क्यूबा के अंदर। तो अमेरिका ने सोचा कि शायद ये सोवियत जो है यहाँ जंग के लिए आ गया, क्योंकि Cuba is close to the USA। जो फ्लोरिडा है, जो जो साउथ है यूएसए का, वहाँ पर है क्यूबा वहाँ पर। तो क्यूबा में जब Soviet Union ने मिसाइल फिट किए वहाँ पर, तो almost there was the chance of atomic war. तो वहाँ एक माहौल था कि कहीं जंग ना हो जाए between the USA and Soviet Union, और ये बड़ा गर्मा गर्म माहौल हो गया था। लेकिन फॉर्चुनेटली ये जो है फुल कूल हो गया और रशिया ने यानी कि Soviet Union ने वो मिसाइल वापस लेकर आया था अपने मेन एरिया में क्यूबा से यहाँ पर। उसके बाद है NPT, non proliferation treaty, इसको साइन किया गया था 1968 में, इसको इंप्लीमेंट किया गया 1970 में। अब ये क्या है NPT? It is known as non proliferation treaty. इसका मतलब ये है कि जो न्यूक्लियर स्प्रेड है, एक्सपांशन है, उसको किस तरह रोकना है। याद कीजिएगा, जब ये ट्रीटी साइन हुआ 68 में, तब तक दुनिया में पांच कंट्री जो थे वो वो बन गए थे न्यूक्लियर पावर, यानी कि जो वो पांच वीटो पावर्स भी हैं, the USA, the UK, France, Russia और चाइना। अब इन लोगों ने कहा कि हम बस पांच जो बन गए हैं एटॉमिक पावर्स, बस यही पांच रहेंगे, कोई और मुल्क को हम न्यूक्लियर पावर बनने नहीं देंगे। तो ये उसके लिए ट्रीटी था NPT, nuclear non proliferation treaty. हालांकि इस एग्रीमेंट के बाद चार और कंट्री भी बन गए हैं atomic powers, India, Pakistan, North Korea और इसराइल। उसके बाद क्या है USSR यानी कि Soviet Union invasion of Afghanistan 1979 से 1988 जब जिनीवा एग्रीमेंट हुआ, सोवियत ने आकर हमला किया अफगानिस्तान के ऊपर। ये जो फैसला था, और इसमें हुआ क्या, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और यूएसए, अमेरिका ने सपोर्ट किया था पाकिस्तान को, सऊदी अरेबिया को। ये जो है इसका कोड नाम रखा गया था ऑपरेशन साइक्लोन।
Operation Cyclone was the code name of the USA CIA support of Taliban and Al-Qaeda. ये अमेरिका ने खुद बनाए थे तालिबान, अलकायदा, मुजाहिदीन, fighters against the Soviet Union. ये खुद बनाए थे अमेरिका ने अंडर दी ऑपरेशन साइक्लोन, ताकि शिकस्त मिल जाए Soviet Union को। और 88 में जो है ये जंग ख़त्म हो गया with the agreement of Geneva agreement. तो ये पाकिस्तान की ब्लेंडर, ये पाकिस्तान के जो फॉरेन पॉलिसी है, सबसे बड़ी गलती हमारी ये है कि जनरल ज़िया ने पाकिस्तान को इस अफ़गान वार में शामिल कर दिया। पाकिस्तान के मदारिस, तलीमी इदारे हर जगह वो बन गए थे ट्रेनिंग सेंटर, जहां हमने ट्रेन किया था अफ़गानी मुजाहिदीन को, फाइटर्स को। और ये फिर हमारे पास जो है दहशतगर्दी के वाक़े, बहुत ख़राब माहौल हो गया और आज तक पाकिस्तान के अंदर वो मसाइल हैं। ठीक है, so it was Pakistan bad decision. बहरहाल ये जो है ये भी Cold War का हिस्सा है। अब ये सारे जो हैं वो Cold War के हिस्सा हैं। एक और चीज़ जो मैंने यहाँ पे मिस कर दिया वो है U two incident, first May 1960, first May 1960 जब अमेरिका का एक स्पाई जेट फाइटर था, प्लेन था, उसने टेक ऑफ किया बदाबर एयरबेस पेशावर से और वो गया वहाँ पर मास्को, Soviet Union, तो उसको वहाँ पर शट डाउन किया गया था। बहरहाल पाकिस्तान का सरजमीन अमेरिका ने इस्तेमाल किया अपने मफाद के लिए, जो कि बिल्कुल गलत था। 1970s में मेरे ख्याल में जो दौर है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का, the golden age of Pakistan foreign policy I would say, क्योंकि भुट्टो साहब ने जो बनाई थी foreign policy, it was free from the western influence, कोई भी मदाखलत नहीं था उसके अंदर अमेरिका का या जो है यूरोपियन कंट्रीज़ का, और इसलिए Pakistan left SEATO and CENTO. As a result we were given Karachi steel mill as a gift by the Soviet Union. तो भुट्टो के दौर में ताल्लुकात काफ़ी बेहतर थे पाकिस्तान के और Soviet Union के, लेकिन फिर जब जनरल ज़िया आ गया तो उनका बेड़ा गर्क हो गया दोबारा। उसके बाद क्या है द इम्पैक्ट, असरात क्या बने, what are the impacts of this cold war. अब याद कीजिएगा ये जो मैंने कहा है कि जब Soviet Union ने आकर हमला किया अफगानिस्तान के अंदर और अमेरिका ने सपोर्ट किया पाकिस्तान को, तालिबानों को, मुजाहिदीन को, अलकायदा को इन ऑपरेशन साइक्लोन। अब ये है प्रॉक्सी वार। प्रॉक्सी वार क्या है? ये ये वो वार है जिसमें दो पावरफुल कंट्रीज आपस में नहीं लड़ते हैं, लेकिन वो अपने मफाद को They want to support other weaker countries to get their national interest fulfilled. उनके जो ज़ाती मफाद हैं, मफाद हैं उनको मुकम्मल करने के लिए वो खुद नहीं लड़ते, वो किसी और को स्मॉल वीकर कंट्रीज को सपोर्ट करते हैं फिनेंशियली, डिफेंस, वेपन के लिहाज से, ताकि आप लड़ें और तबाह होंगे वो कंट्री खुद जो लड़ रहे हैं, उनका फ़ायदा होगा पावरफुल कंट्रीज़ को। तो जब नाइनटीन एटीज़ में अमेरिका ने सपोर्ट किया पाकिस्तान को, अलकायदा को, सऊदी अरेबिया को, अब ये नुकसान हुआ पाकिस्तान को, बदनाम हम हो गए और फ़ायदा हुआ इसका खुद अमेरिका को। तो proxy war is simply indirect war. There is war in which the small weaker countries are supported by the powerful countries. तो प्रॉक्सी वार जो हैं, they are also the products of the Cold War. अब यह मैंने कहा the impact of the Cold War, क्या असरात पड़े हैं। Listen, formation of name, name को बनाया गया था 1961 में बेलग्रेड यूगोस्लाविया में। नॉन अलाइन मूवमेंट, ये बहुत ही अच्छी बात है कि जो कुछ कंट्रीज थे एशिया और अफ्रीका के, जो कुछ डेवलपिंग कंट्रीज थे, they made this name ताकि भाई हम न्यूट्रल रहेंगे। We would neither join the USA not the Soviet Union. हम Cold War का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम न्यूट्रल रहेंगे। और ये तंजीम है नेम, ये बहुत ही अच्छा किया था खासतौर पे इंडिया ने। जो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी है, ज़बरदस्त फॉरेन पॉलिसी है, और हम पाकिस्तानी जो है बिल्कुल बेवकूफ़ हैं। उसके बाद क्या है, वीकनेस ऑफ द यूएनओ। ये जो है ना यूएन का बिल्कुल वीकनेस है, it is the UN incompetency. UN कहाँ था, इतना मसला हो गया, अफगानिस्तान के ऊपर जंग हो गया, वेयर वाज द यूएनओ? ये जो है Cold War ने बिल्कुल एक्सपोज कर दिया था यूएन के इनकॉम्पिटेंसी, यूएन के कमजोरी को। उसके बाद क्या है, साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट। Cold War के दौर में लोग बिल्कुल परेशान थे मेंटली तौर पर कि भाई क्या होगा अगर जंग लग जाए, ख़ास तौर पे जब ये हुआ था क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, तो खौफ था एक, दोनों एटॉमिक पावर हैं, दोबारा कोई जंग लग जाए तो तबाही आ जाएगी। So there was psychological disturbance there in the whole world. उसके बाद क्या है, डिसोल्यूशन ऑफ द USSR. सबसे बड़ी बात यह है, the biggest impact of Cold War मेरे ख्याल में वो ये है, वो ये है कि Soviet Union was dissolved in 1991। इसको बनाया गया था सोवियत को 1922 में और ये डिसॉल्व हो गया 1991 में जाकर, ठीक है। उसके बाद क्या है, the rise of Taliban and al Qaeda. Nineteen eighties में अमेरिका ने खुद बनाए थे तालिबान को और अलकायदा को, और उस वक्त रोनाल्डो रेगन ने कहा था they are Mujahideen, they are heroes, they are brave person, वो बहादुर हैं, ये हैं हीरो, ये वो।
उसके बाद क्या हुआ, जब यहाँ से निकल गया Soviet Union तो बोला नहीं, they are not terrorist. ये अमेरिका हमेशा ऐसा ही करता है, उसके अगर मफाद मुकम्मल हो जाएं तो आप घटिया इंसान फिर बन जाएंगे। तो अमेरिका ने हमेशा पाकिस्तान को यूज़ किया है टिश्यू पेपर के ज़रिए, पेपर को मुंह साफ किया फिर फेंक दिया। तो पाकिस्तान को जब अमेरिका ने सोचा कि इसको यूटिलाइज़ करना है, हमारी तारीफ हुई, पाकिस्तान ग्रेट कंट्री, अजीम कौम है, हमने भी कहा कि भी हाँ हम अजीम कौम हैं। और जब मफाद निकल गए तो अमेरिका ने हमें ऐसे फेंका डस्टबिन के अंदर किचरा होकर। तो ये पाकिस्तान है, हमारे पास कोई हमें समझ है नहीं। उसके बाद यहाँ पर क्या है, the end of bipolar world. 91 में जो बायपोलर वर्ल्ड वो ख़त्म हो गया, यानी कि पहले दो कंट्री पावरफुल थे, यूएसए और Soviet Union. अब जब सोवियत डिसॉल्व हो गया तो काफ़ी ये कमज़ोर हो गया। उसके बाद after 1991 the USA became the only sole powerful country in the world. तो ओवरऑल ये है Cold War era, यानी कि जो काफ़ी तजाद था, कन्फ्लिक्ट था between the Soviet Union and the USA, यानी कि अमेरिका। और जो प्रॉक्सी वार हैं वो भी Cold War का हिस्सा ही हैं। और Cold War के बाद यानी कि 91 के बाद क्या हुआ, the world became unipolar. Unipolar यानी कि एक पावरफुल कंट्री वो हुआ यूएसए। लेकिन आजकल लग रहा है कि 2015-16 से मुझे लग रहा है the world is no more unipolar, the world is now multipolar. क्योंकि आजकल चाइना और रशिया काफ़ी स्ट्रांग हैं, तो हम कह सकते हैं the world is no more unipolar, it is now multipolar. तो ये था हमारा आज का lecture regarding the Cold War. मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, अल्लाह हाफिज़।